Hello friend, अंग्रेजी सीखने के लिए editorial से बेहतर और कुछ नहीं है। फ्रेंड, आज इस editorial के माध्यम से हम लोग बात करने जा रहे हैं सबसे पहले संपूर्ण व्याख्या जो कि इस editorial का हम लोग करेंगे, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड, आज का जो एजेंडा है हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स पर ध्यान देंगे। और तीसरा जो महत्वपूर्ण हम लोग बात करने जा रहे हैं जो इस editorial के बीच में जहां grammar होगा उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। So let's start. Back at school, पुनः स्कूल पे, मीन्स कहने का मतलब है जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो स्कूल फिर से खुल रही है, इस पे ये आज का editorial है। The nascent reopening of school can be sustained with a commitment to safety. Friend, सबसे पहले इस सेंटेंस, इस सबटाइटल में हम एक वर्ड देखते हैं, नेसेंट। नेसेंट मीन्स क्या होता है? जो नवजात, जनरली जो जिसका इसका जो हिंदी वर्ड है ये है नवजात, राइट। तो कहने का मतलब यहाँ नवजात इस सेंस में हुआ जो अभी अभी स्कूल खुला है, इसलिए हम उसको कहते हैं जो अभी जन्म लिया है, मतलब पुनः स्टार्ट हुआ है, राइट, रीडेवलप हुआ है, तो हम उसको नेसेंट कहते हैं। तो ये कह रहा है जो अभी नेसेंट रीओपनिंग जो स्कूल का खुलना है वो तभी सस्टेन कर पाएगा जब विद अ कमिटमेंट, आपको कमिटमेंट करना है किस सेफ्टी के साथ, तभी आप स्कूल को सस्टेन कर पाएंगे। School, school means reopening of school को आप सस्टेन कर पाएंगे। फ्रेंड, मैं आपको बता दूं, इफ आप नए हैं, चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर और लाइक कीजिएगा। Friend, let's start. State governments have taken the difficult decision to reopen schools for some classes, encouraged by a consensus among public health experts that the benefits to students and society at large outweigh the risk of COVID nineteen surge. Friend, actually editorial पढ़ने का एक ये फ़ायदा है, जब आप जिस दिन से editorial को समझना स्टार्ट कर जाएंगे आपके लिए कॉम्प्रीहेंशन बहुत ही इजी हो जाएगा। इसके बाद जितने भी फिल इन द ब्लैंक्स है, क्योंकि आप यूजेज ऑफ वर्ड्स जानना प्रारंभ कर देते हैं। यहाँ देखिए इस सेंटेंस में आपको बहुत लंबा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन हम उसको तोड़ के देखते हैं इसको। ये कह रहा है जो स्टेट गवर्नमेंट, जो राज्य की सरकारें हैं, उन्होंने डिफिकल्ट डिसीजन ले लिया है। किस चीज़ को लेकर के? To reopen schools for some classes. जो कुछ क्लास है उसको उस, उसके लिए स्कूल को पुनः खोलना, ये एक स्टेट गवर्नमेंट के लिए डिफिकल्ट डिसीजन है। और ये ऐसा क्यों लिया है? एनकरेज्ड बाय, किसी से इंस्पायर्ड होके, प्रोत्साहित होके, a consensus among public health expert, ये जो एक पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के बीच एक आम सहमति है, आम राय है कि the benefit to students in society at large, school का खोलना और स्कूल के खोलने से जो स्टूडेंट को लाभ होगा और सोसाइटी को जो लाभ होगा, at large means as a whole और इन जनरल आप कह सकते हैं, outweigh the risk of COVID nineteen surge. Outweigh means होता है कि कोविड नाइन्टीन के रिस्क से ज़्यादा सिग्निफिकेंट यहाँ है स्कूल का खोलना। ये किसका मानना है? ये आम राय है पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट का, और उससे ये प्रोत्साहित होके स्टेट गवर्नमेंट ने डिफिकल्ट, <clears throat> डिफिकल्ट डिसीजन लिया है। कौन सा डिफिकल्ट डिसीजन लिया है? कि स्कूल को फिर से वह खोलें कुछ क्लास के लिए। ये क्लियर हो गया फ्रेंड। अब आगे देखते हैं। A week after many of them reopened, mainly at the secondary and higher secondary level, infections among teachers and students have not triggered an alarm, although, although general social attitude towards the pandemic have turned negligent. अब देखिए फ्रेंड, ये कह रहा है जो a week after many of them reopened, एक सप जो बहुत सारे स्कूल खुल गए उसके एक सप्ताह बाद जो मेनली क्या खुला था, जो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी लेवल है उसी टाइप के स्कूल खुले थे। Infections among teacher and students have not triggered an alarm. अब ट्रिगर मीन्स क्या होता है, कोई चीज से कुछ हो जाना। जैसे कि आप लेट्स, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जो आप स्मोकिंग कर रहे हैं और अचानक फायर अलार्म बजने लगा, तो your smoking triggered the fire alarm. आप समझ रहे हैं सेंस मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये कह रहा है जो एक सप्ताह बाद ज-, जब, अ, जो मेनली सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूल खुला, infections among teacher and student have not, मतलब ये कोई ट्रिगर्ड मतलब अलार्म या खतरे वाली बात कुछ ऐसी हुई नहीं, राइट। ऑल्दो यद्यपि general social attitude towards the pandemic have turn negligent, ये जो एक जो हमारा एटीट्यूड होता है पेंडेमिक को लेकर के, ये बिल्कुल नेग्लिजेंट मीन्स क्या होता है, केयरलेस हो गया है, मतलब ठीक है कुछ नहीं होगा ऐसे ही है, लाइक हम लोग, अ, सेफ्टी जो बिहेवियर प्रोटोकॉल है उसको अपनाते नहीं है, तो ये देखने को मिला है। Data from Tamil Nadu show that post reopening about 30 students and teachers have tested positive, to which state has responded by tracing contact and testing while keeping the institution while keeping the institution open. अब ये कह रहा है जो एक डेटा जो तमिलनाडु से है वो दिखा रहा है कि पोस्ट रीओपनिंग मतलब रीओपनिंग के बाद कि 30 स्टूडेंट और टीचर कोरोना पॉजिटिव हो गया है। टू विच जिसको लेकर के स्टेट का क्या रिस्पॉन्ड था कि इस स्टेट ने उसके उसके कॉन्टैक्ट को ट्रेस किया और उसको टेस्ट किया। ये सब करने के बाद भी स्कूल जो इंस्टीट्यूशन है उसको खोले रखा। क्लियर? अब आगे देखते हैं। Kerala which has struggled to contain the infection rate continues to report about 25,000 cases a day, is venturing only to reopen residential higher education institution and final year college classes within a biobubble of at least single dose vaccination. अब हम लोग देखते हैं केरला, जो कि साउथ इंडिया का एक स्टेट है, आपको पता होगा केरला में सबसे ज़्यादा केस अभी भी आ रहा है, पच्चीस हज़ार केस अभी भी आ रहा है। तो ये कह रहा है जो केरला की अभी भी संघर्ष कर रहा है कि इन्फेक्शन रेट को कम करने के लिए, कंटेन मीन्स होता है यहाँ कम करना, अभी भी स्ट्रगल कर रहा है और अभी भी वहाँ पच्चीस हज़ार continues to report about twenty five thousand cases a day, अभी भी वहाँ पच्चीस हज़ार केस आ ही रहा है। इज वेंचरिंग, अब ये इज किसके लिए आ रहा है, केरला के लिए, राइट। अभी भी वेंचरिंग मीन्स होता है रिस्क लेना। Is venturing only to reopen residential higher education institution. अब वो रिस्क सिर्फ किसके लिए ले रहा है, जो कि रेसिडेंशियल हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उसको खोलने का वो रिस्क ले रहा है। और दूसरा किसके लिए ले रहा है, final years, final year college, जो कॉलेज का जो फाइनल, फाइनल ईयर है उसके लिए <clears throat> क्लास है उसके लिए ले रहा है। With in a bio bubble. अब ये बायो बबल क्या होता है फ्रेंड, बायो बबल मीन्स होता है जो कोई भी, जैसे कि एक स्टेडियम है उसमें खेल ऑर्गेनाइज होना है, क्रिकेट और लेट्स लेट्स से कि वहाँ क्रिकेट ऑर्गेनाइज होना है, तो जितने भी दर्शक आएँगे उसको वो वैक्सीनेटेड होना चाहिए, वो चेक करके, मतलब बिल्कुल वो प्रोटेक्टेड है, तो इसी को हम कहते हैं बायो बबल। तो ये कह रहा है जो केरला जो रिस्क वेंचर ले रहा है within a bio bubble of at least single dose vaccination, उसी आदमी को कॉलेज में, जो कॉलेज में रीओपनिंग कॉलेज क्लास जो कंडक्ट हो रही है उसी को भाग लिया लिए मतलब ले सकेगा जो at least single dose vaccinated हो। Resumption of schooling continues to pose a dilemma. Resumption मतलब होता है पुनः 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 प्रारंभ करना, राइट। तो स्कूल को फिर से जो प्रारंभ करना ये एक बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन और डिफिकल्ट, इसको हम कहते हैं डिलेमा। डिलेमा मीन्स होता है जो डिफिकल्ट सिचुएशन और प्रॉब्लम्स ये पोज कर रहा है। नेक्स्ट, The crippling absence of education for millions in the country has raised the question of whether governments have shown alacrity to remove, to limit the harm from prolonged closure. अब ये फ्रेंड क्रिपलिंग मीन्स क्या होता है? क्रिपलिंग मीन्स जो ऐसा चीज जो आपको बिल्कुल कमजोर कर दे, बिल्कुल डैमेज कर दे, राइट, तो उसको हम क्रिपलिंग कहते हैं। तो यहाँ कह रहा है crippling absence of education for millions in country has raised the question of whether government have shown alacrity. Alacrity means होता है रेडीनेस, फुर्ती, right, to limit the harm from prolonged closure. अब ये कह रहा है जो ये इस देश में ड्यू टू कोविड नाइन्टीन क्या हुआ है, सारे स्कूल बंद हो गए हैं, राइट। तो absence of education for millions, लाखों बच्चे हैं जो हैं बिल्कुल वो घर बैठ गए क्योंकि स्कूल ही नहीं खुला। तो ये एक क्वेश्चन उठा रहा है कि वेदर कि गवर्नमेंट कोई रेडीनेस दिखाया कि इस चीज को कैसे लिमिट करे, किस चीज को, जो प्रोलॉन्ग्ड क्लोजर से जो हार्म हो रहा है, जो इतने डेढ़ दो साल से स्कूल बंद है, उससे बच्चों के भविष्य पे जो मतलब प्रभाव पड़ रहा है, हार्म हो रहा है, उसको कम करने के लिए क्या गवर्नमेंट ने कोई अपना अपनी तरफ से कोई कुछ किया या कुछ एलाक्रिटी दिखाया, कुछ रेडीनेस दिखाया, कुछ सोल्यूशन लाया? इसका मतलब यहाँ ये हो रहा है। A study by economists in August showed that a mere 8% of students in rural area had regular access to online learnings. अब ये कह रहा है फ्रेंड, जो इकोनॉमिस्ट का एक स्टडी है अगस्त महीने का, ये दिखा रहा है कि मेयर मीन सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट जो बच्चे हैं, एक सौ में आठ परसेंट, आप समझ रहे हैं, हंड्रेड परसेंट में एट परसेंट, मतलब एक सौ में आठ, आठ परसेंट बच्चों जो रूरल एरिया में है उसी को रेगुलर एक्सेस जो है वो ऑनलाइन लर्निंग का रेगुलर एक्सेस है। ये रूरल एरिया की बात है। And thirty seven percent were not studying at all. अब एक सौ में सैंतीस बच्चे तो पढ़ ही नहीं रहे थे, आठ परसेंट के पास रेगुलर जो ऑनलाइन लर्निंग का था, और जो कुछ बाकी होगा वो एनी how किसी तरह से पढ़ रहा होगा। लेकिन सबसे बड़ी बात जो ये सैंतीस परसेंट बच्चे पढ़ ही नहीं रहे थे, really it raised a question, right. It also found that only a minority of student with, with a smartphone, that is thirty-one percent in urban area and fifteen percent in rural area, received regular instruction. ये भी पाया गया, it also found that जो कि minority of student with smartphone, की जो बच्चे हैं जहां वो अपना ऑनलाइन क्लास कर सकते हैं जिस स्मार्टफोन फोन के माध्यम से, वो बहुत ही कम स्टूडेंट है, माइनॉरिटी ऑफ स्टूडेंट है जिसके पास स्मार्टफोन है। अब ये जो माइनॉरिटी ऑफ स्टूडेंट मतलब ये thirty first sorry thirty one percent in urban area, urban area की भी यही हालत है, जो शहरी इलाका है वहाँ भी, वहाँ के बच्चे के पास भी इकतीस परसेंट बच्चे के पास ये स्मार्टफोन है और रूरल एरिया में पंद्रह परसेंट ही है।
जो कि स्कूल से या कोई भी इंस्टीट्यूशन से रिसीव्ड रेगुलर इंस्ट्रक्शन, कैसे पढ़ाई करनी है, कौन सा क्वेश्चन कब सोल्व करना है, कैसे सोल्व करना है, तो ये डेटा दिखा रहा है। And really it is very poor. This crisis has remained neglected for over a year. अब ये जो प्रॉब्लम है सबको पता है, गवर्नमेंट को पता है, लेकिन ये, ये जो क्राइसिस है एक साल तक, एक साल से ऊपर तक उसको नेग्लेक्ट किया गया, उसको ऐसे ही छोड़ा गया। And the findings underscore the need for in person teaching to resume. अब ये जो फाइंडिंग मतलब ये जो हम देख रहे हैं जो कुछ बच्चे पीछे छूट गए हैं, ये अंडरस्कोर मतलब कोई चीज़ को महत्व देना, महत्व दे, दिया जा, जा रहा है। ये फाइंडिंग महत्व मतलब इस चीज़ को उजागर कर रहा है कि देयर इज नीड, जरूरत है इन पर्सन टीचिंग, मतलब इन पर्सन मतलब ये टीचर हुआ और ये स्टूडेंट हुआ, मतलब बिल्कुल person to person. In person teaching to resume, फिर से पढ़ाई को रिज्यूम करने के लिए इन पर्सन मतलब फिजिकल टीचर की जरूरत है। ये, ये फाइंडिंग जो निकला है ये दिखा रहा है। फ्रेंड, मैं आपको बता दूं अगेन कि ये आपका अपना यूट्यूब चैनल है, अपना फैमिली है। इस फैमिली को ग्रो करवाइए, आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और इस एडिटोरियल के बाद पाँच मिनट का एक वर्ड vocabulary का आएगा लेक्चर, आप उसको जरूर देखिएगा। Let's start. Among the major concerns surrounding reopening of school is, among, among कब होता है? जब बहुत सारे होते हैं उसके बीच, जब दो के बीच होता है तो बिटवीन, और जब बहुत सारे के बीच होता है तो अमंग कहते हैं। तो among the major concern surrounding reopening of school, जो स्कूल रीओपनिंग के इर्द गिर्द जो समस्याएं हैं, कंसर्न है, उसमें is possible transmission of virus on campus, जो कैंपस में कहीं से वायरस का आ जाना ये एक समस्या है। With implications for vulnerable individuals in students home. अब ये कह रहा है जो ये कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट के होम, होम मतलब घर से कोई व्यक्ति वर्नरेबल हो, मतलब उससे अफेक्टेड हो, तो उससे वहाँ वायरस आ सकता है कैंपस में। Here the advocacy of the European Technical Advisory Group on schooling during the COVID nineteen, ये कह रहा है जो एडवोकेसी मतलब किसी चीज़ को आप सपोर्ट करते हैं या किसी चीज़ को आप बताते हैं, तो यहाँ कह रहा है जो यूरोपियन टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप का मानना ऐसा है कि ऑन स्कूलिंग, स्कूल के द, इस on schooling during COVID nineteen, COVID nineteen के दौरान जो स्कूलिंग होना चाहिए, स्मॉलर क्लास साइज, क्लास का साइज क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, wider space desk, wider space desk मतलब डेस्क के बीच, मतलब कहने का मतलब है जो दूरी होनी चाहिए बच्चों के बीच, staggered break at school, staggered, एक तो स्टैगर्ड का यहाँ मतलब हो गया जो एक तो शॉक्ड होना होता है या आश्चर्यचकित होना होता है, लेकिन यहाँ जो स्टैगर्ड का मतलब है जैसे कि यदि आप किसी बच्चे को लंच का टाइम आप ट्वेल्व थर्टी दे रहे हैं दस बच्चे को, तो 12:45 दीजिए अगले 10 बच्चे को, 1:30 दीजिए अगले 20 बच्चे को, मतलब ब्रेक ब्रेक करके दीजिए। तो इसी को कहते हैं हम staggered, right, staggered break at school is worth considering, ये अच्छा उपाय हो सकता है। The panel underscores the importance of evolving a follow-up protocol when a cluster of cases leads to school-wide testing. अब ये कह रहा है जो ये जो पैनल है ये इस चीज़ को महत्व दे रहा है कि फॉलो अप प्रोटोकॉल होना चाहिए जब जब cluster of cases leads to school wide testing, जब you know आ, कुछ ऐसा केस आ जाए जैसे कि 20-25 बच्चे एक साथ हो जाए तो स्कूल वाइड टेस्टिंग मतलब leads to school wide testing, ये बच्चे का ट्रेस होना चाहिए, कहाँ से वो आया, उसका टेस्टिंग होना चाहिए, ये सब फॉलो होते रहना चाहिए। Many public health experts argue that younger children, typically in the sixteen, 6 to 14 age group, have the lowest risk of moderate or severe COVID-19 in, uh, infection, while this is also the cohort that needs good foundational teachings. अब ये कह रहा है जो कई सारे पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स है उनका मानना है कि ये जो छोटे बच्चे होते हैं जो जनरली 6 से 14 साल के बीच में होते हैं उनको कम रिस्क है मॉडरेट और सीवियर कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्ट होने का, राइट, इन लोगों का मानना है। While this is also the cohort, अब ये कोहर्ट एक वर्ड है, कोहर्ट मतलब तो एक दल होता है जो कि सेम एज का हो, जैसे कि कुछ सेम एज ऊपर नीचे हो लेकिन सेम एज का जो ग्रुप हो उसको हम कोहर्ट कहते हैं। तो कह रहा है जो this is also the cohort, ये ऐसा बच्चे, ये ऐसे दल हैं या ऐसे ग्रुप हैं या ऐसे लोग हैं, ये बच्चों का जो ऐसा समूह है that needs good foundational teachings, इन इनका जो फाउंडेशनल टीचिंग्स है बहुत बेहतरीन होना चाहिए। ये किनका मानना है? पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स का, क्योंकि उनका ये मानना है जो 6 से 14 साल के बीच जो बच्चे होते हैं उसमें लोएस्ट रिस्क हो सकता है, right. Most of these students are not eligible for vaccination. जाहिर सी बात है अभी तक बच्चों के लिए हर जगह बहुत कम ही वैक्सीनेशन उपलब्ध है और कई योग्य भी नहीं होते लेने के लिए। W H O, World Health Health Organization, recommends that for these pupils the approach towards reopening should be caveated. अब यहाँ कैविएटेड मतलब क्या हुआ? कॉशन, रिस्की, मतलब थोड़ा सा सावधानी, केयरफुल। डब्ल्यू एच ओ का ये मानना है, रिकमेंडेशन है कि ये जो प्यूपल्स मीन्स स्टूडेंट होता है, जब ये स्टूडेंट्स के लिए जो स्कूल रीओपनिंग ये बिल्कुल रिस्क और केयरफुल होना चाहिए, रिस्क बेस्ड और taking notes of community transmission, ability to maintain physical distancing and good ventilation. अब ये डब्ल्यू एच ओ का कहना है जो ये कम्युनिटी ट्रांसमिशन के बारे में आपको बिल्कुल टेकिंग नोट्स मतलब हो गया कहाँ से आ रहा है, क्या है, ट्रेस करना है, टेस्ट करना है, इसको रोकना है। Ability to maintain physical distancing, अब उसको यू नो वहाँ फिजिकल जो मेंटेन होना चाहिए और गुड वेंटिलेशन, बिल्कुल हवादार होना चाहिए स्कूल और कमरे, class, right. Vaccination of teachers and school staff and eligible students and free testing for all are other major factors. ये कह रहा है यदि आप स्कूल खोल रहे हैं तो टीचर्स और स्कूल स्टाफ्स और जो योग्य और एलिजिबल जो स्टूडेंट है उसका वैक्सीनेशन होना ही चाहिए। And free testing for all, सबके लिए टेस्ट हो, बिल्कुल फ्री हो, चाहे छोटे बच्चे हो या स्कूल स्टाफ हो, सबके लिए यदि फ्री टेस्टिंग की व्यवस्था होती है then these will be the other major factor for reopening the school. Hesitancy और refusal should be firmly countered. अब कई जो बच्चे होते हैं या बच्चे के पेरेंट्स होते हैं या कई लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल रिफ्यूज करते हैं कि नहीं हमें नहीं ये करवाना, हमें टेस्ट नहीं करवाना, हमें वैक्सीन नहीं लेना, तो ये हेजिटेंसी जो है या रिफ्यूजल जो है ये फॉर्मली काउंटर्ड, मतलब बिल्कुल आप उसको काउंटर मीन्स मुकाबला करना चाहिए, फॉर्मली उसको हटाना चाहिए। Government should end their populist indulgence of unsafe behavior in public spaces to prevent community level spikes that can, that can jeopardize the nascent return of school. यहाँ कह रहा है फ्रेंड, ये जो सरकार है शुड एंड, खत्म करना चाहिए their populist, populist indulgence of unsafe behavior in public space. ये populist indulgence of unsafe behavior in public space, इसका मतलब क्या हो गया फ्रेंड, यदि कोई रैली होती है या धरना होता है या कुछ ऐसे इस तरह की बात होती है तो ये जो है गवर्नमेंट को ख़त्म करना चाहिए। किस, किस चीज़ के लिए, टू प्रिवेंट, रोकने के लिए किस चीज़ को, कम्युनिटी लेवल स्पाइक्स, जो अचानक कम्युनिटी लेवल पे क्या होता है कोविड नाइन्टीन का स्पाइक्स बढ़ जाता है, जिससे कि that can jeopardize the nascent school of returning. यदि गवर्नमेंट ऐसी नहीं रोकती है तो ये कम्युनिटी लेवल स्पाइक्स होगा और जिसके कारण जेपर्डाइज मीन्स होता है खतरा बने रहना। ये जो हाल फिलहाल में बिल्कुल नया न्यूली जो रिटर्न ऑफ स्कूलिंग हुआ है उस पर ये खतरा मंडरा सकता है। तो फ्रेंड इस तरह से आज हम लोगों ने इस एडिटोरियल को डिस्कस किया है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जो एडिटोरियल को कंप्लीटली देखिए, राइट। और जस्ट इसके बाद एक नया वीडियो आ रहा है उसको आप ज़रूर देखिएगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और फिर हम लोग कल मिलते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.